हेलो स्टूडेंट्स, हमारे यूट्यूब के चैनल पर आपका एक बार फिर से मोस्ट welcome है। आज हम आपके लिए लेकर प्रेजेंट हुए हैं amazing फैक्ट का पार्ट नंबर फाइव और पार्ट नंबर फोर तक हमने <laughs> अच्छे ढंग से बढ़िया से सीख लिया है, देख लिया है और सभी चीज़ों की फ़ोटो भी हमने देख ली है, यानी कि हमारे मन में सबके फिगर बन गए होंगे, ठीक है ना। तो आज हम शुरू कर रहे हैं बच्चों part number five amazing fact है। तो फटाक से comment box में बता दो वीडियो हमारा आपको कैसा लगता है, ताकि हम आपके लिए और बेहतर वीडियो क्रिएट कर सकें जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल और काफ़ी नॉलेजफुल हो, ठीक है ना। शुरू करते हैं पार्ट नंबर फाइव का आज, मतलब amazing फैक्ट का। और हमारे जो लोगों हैं, हमारे कदम शिक्षा और स्वास्थ्य की ओर, यानी कि आप एजुकेशन भी लो और आप मतलब कि आपका हेल्थ भी बढ़िया रहेगा माइंड को यूज़ करने से, ठीक है ना। तो शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। देखो लिखा है पहला ऑप्शन, पहला चीज़ जो लिखा है औनक डोरी। औनक डोरी नामक मुर्गे की लंबाई केवल 45 सेंटीमीटर होती है। औनक डोरी एक मुर्गा होता है, एक कॉक होता है, उसकी लंबाई ना देखो यहाँ पे केवल 45 सेंटीमीटर होती है, परंतु रोचक वाली बात यह है, परंतु इसकी पूंछ की लंबाई लगभग 14 मीटर तक होती है। लगभग देखो 14 मीटर तक होती है, लग रहा है अजगर सांप की तरह बहुत बड़ा है ना जी। तो देखो रोचक बात है ना, तो रोचक बात हमारा जान के आपको कैसा लगा बता दो comment box में। चौदह मीटर का पूंछ है, छोटा सा जा, जानवर है यहाँ पे, प्राणी है। तो देखो दूसरा वो क्या बोलता है, एक तितली की बारह हजार आंखें होती हैं। बाप रे बाप, एक तितली की कितनी आंखें होती हैं? बारह हजार आंखें होती हैं। तितली तो देखे ही हो, इसलिए हमने उसका फोटो नहीं बनाया यहाँ पर, ठीक है ना। इसको तो आप तितली देखे ही हो। ये भी बहुत रोचक जानकारी आपके लिए। देखो तीसरा क्या बोलता है, बोट फ्लाई एक ऐसी विचित्र मक्खी है। बोट फ्लाई, बोट फ्लाई बोलते हैं, यह एक मतलब मक्खी है जो 818 मील प्रति घंटा के वेग से उड़ सकती है। जो 818 मील प्रति घंटा के वेग से उड़ सकती है। 818 मील में कितना किलोमीटर होता है, 1.6 का मल्टीप्लाई कर दो पता चल जाएगा आपको, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा बच्चों ये तो। तो इतना तेज़ है, देखो यही बोट फ्लाई है, इतना तेज़ है उड़ती है, यानी कि कह सकते हो एक रॉकेट से भी ज़्यादा इसका वेग है, एक रॉकेट से भी वेग इसका ज़्यादा होता है, ठीक है ना। बोट फ्लाई नामक मक्खी होती है, देख लो इसको बढ़िया से। अब देखो पार्ट नंबर फोर क्या बोलता है, सोते समय डॉल्फिन की एक आंख खुली रहती है। देखो जब सो रही होती है ना, तो देखो यहाँ पे इसकी एक का क्या होती है, बहुत अजीब जानवर है ना, डॉल्फिन एक मछली होती है। तो देखो डॉल्फिन क्या है, सोते समय अपनी एक आंख क्या हो रही है, खोल दे रही है। ये क्या अजीब बात है कि हमारी, क्या आप अभी अपनी एक आंख खोल करके सो सकते हो क्या? बहुत अजीब बात है ना। तो आपके लिए रोचक जानकारी हमारी कैसी लगती है आप हमको जरूर बताएं comment box में, ठीक है ना। अब देखो क्या है अगला पांचवा, यदि गोल्ड फिश को एक लंबी अवधि तक अंधेरे कमरे में रख दिया जाए, ये गोल्ड फिश है ना, इसको अंधेरे कमरे में ब्लैक ब्लैक रूम रूम में रख दो तो उसका रंग क्या हो जाता है, सफ़ेद हो जाता है, समझे ना, इसका रंग क्या हो जाता है, सफ़ेद हो जाता है। गोल्ड फिश यही होता है, ठीक है ना, गोल्डन कलर का। अब देखो अगली टॉपिक क्या बोलती है, केंचुआ अपने वजन से दस गुना अधिक वजन खींच सकता है। जो केंचुआ मतलब किसानों का मित्र माना जाता है, खेतों में अक्सर बरसात के मौसम में देखने को पाया जाता है, ठीक है ना, तो ये अपने वजन से दस गुना खींच सकता है। अब तुम क्या सोचो, अगर आप मतलब पचास किलो के हो तो क्या आप पाँच सौ किलो वजन खींच सकते हो? नहीं ना। अतः यह भी जानकारी क्या हो गया, रोचक हो गया आपके लिए। केंचुआ किसानों का मित्र होता है, किसान भाई को बताया जाएगा। अब देखो सातवां क्या बोलता है, रेशम के कीड़ों में ग्यारह मस्तिष्क होते हैं। हमारे इंसान के मतलब कि बॉडी में एक माइंड होता है, एक ब्रेन होता है, लेकिन रेशम के कीड़ों में कितना होता है, ग्यारह मस्तिष्क होता है, जो हमारे लिए मतलब कि रेशम बनाने का काम करते हैं, ठीक है ना। मतलब इन्हीं की सहायता से हम लोग रेशम मतलब ये पाते हैं, धागा होगा पाते हैं। तो इसके पास ग्यारह माइंड होते हैं, ग्यारह ब्रेन होते हैं। तो रोचक जानकारी है कि नहीं है? अब देखो जरा एक मिनट बच्चों, देखो आठवां क्या लिखा है, गौफर एक ऐसा विचित्र जीव है जो जितनी तेज से तेजी से आगे की दिशा में दौड़ता है उतनी ही तेजी से पीछे की दिशा में भी दौड़ सकता है। बाप रे, देखो जरा गौफर, गौफर मतलब ये चूहे के जैसा होता है, मतलब कि ये बोल रहा है ना जितना तेज, क्या तुम सोचो अपने आप पे पहले, क्या आप जितना तेज आगे दौड़ सकते हो आगे की ओर उतना तेज पैर पीछे करके दौड़ सकते हो क्या? नहीं ना। तो गौफर एक ऐसा प्राणी है कि मतलब जितना तेज आगे दौड़ सकता है ना उतनी तेज पीछे भी भाग सकता है, यानी कि विचित्र है कि नहीं है? तो विचित्र है ही। अब बताओ, अब नौवां देखते हैं, हिमालयी याक के दूध का रंग गुलाबी होता है। देखो गाय जैसे होते हैं सब, लेकिन थोड़ा बाल वाल होते हैं, थोड़े चौड़े मोड़े होते हैं ना, तो इनका जो दूध होता है ना गुलाबी रंग का होता है। हिमालयी याक का रंग किस कलर का होता है? गुलाबी कलर का। हिमालय पे अक्सर पर्वतों पर पाया जाता है सब। अब देखो नौवां क्या है, मधुमक्खियों को एक किग्रा शहद एकत्रित करने के लिए 40 लाख फूलों का रस चूसना पड़ता है। क्या लिखा है, मधुमक्खियों को एक किग्रा शहद एकत्रित करने के लिए एक किलोग्राम अगर शहद इनको बनाना है यहाँ पे है ना, तो इनको 40 लाख फूलों का रस चूसना पड़ता है। अब 40 लाख फूल की बात नहीं करेंगे, यानी कि फूल से 40 लाख बार रस पकड़ के ले आना पड़ता है इनको, अलग अलग फूलों से। अब 40 लाख फूल थोड़ी हमको मिलने वाले हैं, लेकिन मतलब कि एक ही फूल से जाना ले आना, जाना ले आना, ऐसी क्रिया इनको 40 लाख बार करनी पड़ती है। सबको मिला के 40 लाख बार करनी पड़ती है। इतना ज़्यादा मेहनत लोग करते हैं, उसके बाद एक किग्रा शहद बनती है और इंसान क्या करता है उसको नोच के मतलब कि निकाल लेता है। इतनी मेहनत सब करते हैं। तो बताओ यह रोचक जानकारी आपको जानकर कैसा लगा? 40 लाख बार, बाप रे 40 लाख बार, 1000 2000 बार नहीं, आपको मैं बोलूँ उस फूल को दो बार तोड़ के लाओ तो आप गुस्सा आ जाओगे। 40 लाख बार बहुत मेहनत करती हैं मक्खियाँ हैं, ठीक है ना। तो इनके फल को कोई छीनेगा तो डंक तो मारेंगी मारेंगी, अच्छी बात है ना। तो उम्मीद करते हैं कि हमारे सारी रोचक जानकारियाँ आपको पसंद आई होंगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और आपको मज़ा भी आया होगा। तो comment box में बता दो भैया कैसा आपको लगा हमारा वीडियो, ताकि हम आपके लिए और बेहतर वीडियो क्रिएट कर सके। तो चल मतलब कि फिर मिलेंगे आपसे अगले amazing facts में, यानी कि पार्ट नंबर ट्वेल्व में। तब तक के लिए आप फिर से मुस्कुराते रहो, पढ़ते रहो। All the best.